Welcome to study go ZEENAT. आज इस वीडियो में हम Article 25 से लेकर Article 28 तक के प्रोविजन जो right to freedom of religion से संबंधित Fundamental Rights से डील करते हैं उनको कवर करेंगे केस लॉज के साथ। अगर आपको Indian Constitution की सारी वीडियो चाहिए तो सारी वीडियो एक Playlist में मिलेंगी, उस Playlist के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो एक बार आप डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना।
इसके अलावा Indian Constitution का पीडीएफ नोट अवेलेबल है। जिस पीडीएफ से मैं आपको पढ़ा रही हूँ ना, यही वाला पीडीएफ, इस पीडीएफ में ना सारे लैंडमार्क केसेस, रिसेंट केसेस और जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं जो आपके प्रीलिम्स में पूछे जाते हैं वो सारे कवर हैं और प्री से लेकर मेंस तक का सब कुछ इस पीडीएफ में आपको मिल जाएगा। इसके साथ साथ आपको ना एक एमसीक्यू फाइल भी दी जाएगी जिससे ना आप पूरा Indian Constitution इजीली रिवाइज कर पाए। तो अगर आपको इस पीडीएफ को परचेस करना है, इस पीडीएफ के बारे में फर्दर डिटेल आपने लेनी है कि इस पीडीएफ में क्या-क्या चीज़ें हैं, इसका इंडेक्स वगैरह, तो आप मुझे मेल कीजिए मेरे ईमेल एड्रेस पर, या फिर आप मुझे मेरी टेलीग्राम आईडी पर जो कि मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है वहाँ पर मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अब यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे right to freedom of religion, धर्म की स्वतंत्रता का मौलिक अधिकार। बेसिकली इस राइट में ना Secularism की भावना छिपी है, पंथ निरपेक्षता की भावना इस राइट में इंक्लूडेड है, जो कि ये दर्शाती है कि जो हमारा देश है उसका ना कोई स्टेट रिलीजन नहीं है, बल्कि हमारे देश में सभी रिलीजन को इक्वली ट्रीट किया जाता है। जब हमारा Indian Constitution by the Constituent Assembly बनाया जा रहा था उस टाइम पर 1948 में के टी शाह ने ये डिमांड की थी कि प्रियम्बल में ना सेक्युलर वर्ड को भी ऐड कर दो, लेकिन उस टाइम पर सेक्युलर वर्ड को प्रियम्बल में ऐड नहीं किया गया था। फिर हमारा Constitution हो जाता है बन के तैयार। फिर बाद में ये चीज़ हमें एहसास होती है कि हमें अपने Constitution को बताने के लिए कि उसका नेचर कैसा है, क्या करना चाहिए, सेक्युलर वर्ड को ना प्रियम्बल में ऐड करना चाहिए। और इसीलिए forty second constitutional amendment act pass होता है, जिसके द्वारा सेक्युलर, सोशलिस्ट एंड इंटीग्रिटी ये तीन वर्ड प्रियम्बल में ऐड किए जाते हैं। बट इस चीज़ का मतलब ये नहीं है कि इन वर्ड को बाद में प्रियम्बल में ऐड किया गया है तो हमारा जो Indian Constitution है ओरिजिनल वाला उसमें Secularism की भावना इंक्लूडेड नहीं थी, बल्कि पहले से ही Secularism की भावना हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल मेकर ने धर्म की स्वतंत्रता प्रदान करके Article 25 से लेकर Article 28 में उसको इम्प्लिसिटली इंक्लूड कर दिया था। इसके अलावा S R Bommai versus Union of India के केस में ये कहा गया था कि जो Secularism है वो हमारे Indian Constitution का बेसिक स्ट्रक्चर है। इसके साथ साथ ये भी ध्यान रखना है आपने कि इसी केस में फेडरलिज्म को भी बेसिक स्ट्रक्चर माना गया था और इस केस में और इस केस में ही हमारा जो Indian Constitution में Article 356 है, जो कि प्रेसिडेंशियल रूल से डील करता है, उसके स्कोप को एग्जामिन किया गया था। तो ये चीज़ें इस केस के बारे में आपने ध्यान रखनी है। तो यहाँ पर सबसे पहले Article 25 की अगर हम बात करें तो इसमें पहले वाला जो क्लोज दिया गया, इसमें ये कहा गया है कि भारत में सभी लोगों को इक्वली Freedom of conscience है। Freedom of conscience है मतलब हमारी ना मर्जी है कि हम अपने अंतर आत्मा में किसी भी भगवान में विश्वास रखें, और इसके अलावा हमें Freedom मिल रहा है कि हम किसी भी रिलीजन को प्रोफेस करें, Practice करें एंड प्रोपोगेट करें। प्रोफेस करने का मतलब होता है कि हम ये चीज़ ओपनली एक्सेप्ट कर रहे हैं कि हम इस पर्टिकुलर धर्म को बिलोंग करते हैं। आप किसी फॉर्म में फिल कर रहे हैं कि आप मुस्लिम हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, तो ये आप क्या कर रहे हैं, ये आप right to profess religion exercise कर रहे हैं, जिसके माध्यम से आप अपने रिलीजन को ओपनली डिक्लेयर कर रहे हैं कि आप किस रिलीजन से हैं। इसके अलावा जैसे कि आप किसी को बता रहे हैं कि आप मुस्लिम हैं या आप हिंदू हैं या आप सिख हैं, तो ये चीज़ होती है राइट टू प्रोफेस रिलीजन। वहीं राइट टू Practice रिलीजन का मतलब होता है कि जो हमारे रिलीजन्स होते हैं अलग-अलग, उन सभी में मतलब काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ परफॉर्म की जाती हैं, जैसे कि कई फेस्टिवल्स मनाए जाते हैं, पूजा वगैरह की जाती है, नमाज वगैरह पढ़ी जाती है। तो इन एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करने का राइट ही कहलाता है राइट टू Practice रिलीजन। वही जो राइट टू प्रोपोगेट रिलीजन है, इसका मतलब होता है कि अगर आपका मन है तो आप अपना जो धर्म था उसको त्याग कर किसी और धर्म में आप अपने आप को कन्वर्ट कर सकते हैं। लाइक अगर आप हिंदू हैं तो आप मुस्लिम बन सकते हैं, आप मुस्लिम हैं तो आप हिंदू बन सकते हैं, बट इसमें ना इंक्लूड नहीं होता है किसी दूसरे का ही रिलीजन कन्वर्ट कराया जाना। ये राइट यहाँ पर हमें नहीं मिलता है। अगर ये राइट मिलता ना हमें यहाँ पर, तो दूसरे का जो Freedom of conscience है उसको हम वायलेट करने लगते, क्योंकि अगर हम किसी और के धर्म को कन्वर्ट करवा रहे हैं किसी और धर्म में, तो तब हम क्या कर रहे हैं, उस व्यक्ति का Freedom of conscience वायलेट कर रहे हैं। और ये कहा गया था Rev Stanislaus versus state of Madhya Pradesh के केस में। इंपॉर्टेंट केस है, ध्यान रखना। इसके अलावा एक केस था Bijoy Emmanuel versus state of Kerala का, जिसको नेशनल एंथम केस के नाम से भी जाना जाता है। इस केस में ये कहा गया था कि अगर आप अपने रिलीजियस बिलीफ की वजह से राष्ट्रगान के शब्दों का उच्चारण नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ पर ना आपको Article 25 का प्रोटेक्शन दिया जाएगा और आपको राइट मिलेगा Article 25 के क्लोज 1 के तहत एंड Article 19 के क्लोज 1 ए के तहत, राइट टू रिमेन साइलेंस। लेकिन यहाँ पर ज़रूरी चीज़ ये है कि नेशनल एंथम के दौरान आप रिस्पेक्टफुली खड़े होने चाहिए।
और इसके साथ साथ आप एक और केस ध्यान रखिएगा जो कि आपका नेशनल एंथम से रिलेटेड है, जो कि है Sanjeev Bhatnagar versus Union of India. इस केस में हमारे नेशनल एंथम की वैल्यूज़ बताई गई थी। ये कहा गया था कि जो नेशनल एंथम है वो हमारे इंडिया को रिफ्लेक्ट करता है, हमारे इंडिया में जो डिफरेंट वैरायटी ऑफ लोग हैं, अलग-अलग रिलीजन, रेस, कास्ट, कम्युनिटी को बिलोंग करते हैं, उन सभी को हमारा नेशनल एंथम रिफ्लेक्ट करता है। और ये कहा गया कि जो नेशनल एंथम है ना, it is a message of unity in diversity. तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। इसके अलावा Indian Young Lawyers Association versus State of Kerala, जिसको सबरीमाला टेम्पल केस के नाम से भी जाना जाता है, इस केस में ये डिसीजन आया था कि जो 10 से 50 साल तक की जो महिलाएं थी जिनको मंदिर में एंटर नहीं करने दिया जाता था, उनको भी ना सबरीमाला टेम्पल में एंटर होने का और अपने Freedom of Worship को एक्सरसाइज करने का अंडर Article 25 क्लोज 1 Fundamental Right है। तो यहाँ पर Article 25 के क्लोज 1 में जो हमें मिलता है Freedom of Religion, वो ना एब्सोल्यूट नहीं है। वो यहाँ पर जो चीज़ें बताई गई हैं उनके अधीन रहते हुए ही इस्तेमाल किया जा सकता है। किन चीज़ों के अधीन रहते हुए? जैसे कि public order, morality, health and other provision, लोक व्यवस्था, सदाचार, स्वास्थ्य और अन्य उपबंध। लाइक जैसे कि आप इस तरह की रिलीजियस एक्टिविटीज़ परफॉर्म नहीं कर सकते हैं जिनसे ना पब्लिक ऑर्डर खराब हो, मोरालिटी पर असर पड़े, हेल्थ को सफ़र करना पड़े। लाइक जैसे कि कोविड नाइन्टीन के दौरान आपको ये चीज़ कह दी गई थी कि आप मंदिर मस्जिद में पूजा करने, नमाज पढ़ने वगैरह नहीं जाएंगे, तो आप ये नहीं कह सकते हो कि आपके Article 25 के क्लोज 1 का वायलेशन हो रहा है, क्योंकि ये रिस्ट्रिक्शन आपके ऊपर लगाया गया था इसीलिए ताकि जो हेल्थ है ना उसको सफ़र ना करना पड़े। वहीं इसके अलावा आप इस तरह के जुलूस नहीं निकाल सकते हैं, धार्मिक जुलूस जिनमें आप तलवार वगैरह लेकर निकल पड़े हैं और लोक व्यवस्था उससे भंग हो रही है, या फिर इस तरह की आप रिलीजियस एक्टिविटीज़ नहीं कर सकते हैं जिससे सांप्रदायिक हिंसा हो, दंगे फसाद फैले, या फिर आप अपने धर्म के नाम पर कुछ प्रैक्टिसेस नहीं कर सकते हैं। कैसी प्रैक्टिसेस? जैसे कि सती प्रथा, बाल विवाह, भ्रूण हत्या, दास प्रथा, ये बोलकर कि हमारे धर्म में तो ये चीज़ें की जाती हैं। और यहाँ पर अदर प्रोविजंस में हम एग्जाम्पल ले सकते हैं Article 17 का, जिसमें अनटचेबिलिटी को इंडिया में प्रोहिबिट किया गया है। तो कोई भी व्यक्ति ना अपने धर्म के नाम पर अनटचेबिलिटी नहीं कर सकता है। और इसके अलावा Article 25 में जो हमें Right to Freedom मिला है, इसको रिस्ट्रिक्ट करने के लिए स्टेट को Article 25 के क्लोज टू में एम्पावर किया गया है कि वो लॉज वगैरह बना सकती है। यहाँ पर जो दो आधार बताए गए हैं इन दो आधार पर, जैसे कि टू रेगुलेट और prohibit any economic, financial, political और other secular activities related to religious conduct, and इसके अलावा for the social welfare and reform और for all section and departments of public work organisation of Hindus. और यहाँ पर जिन हिंदूज की ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात की गई है उसके कंटेक्स्ट में ना शास्त्री वर्सेस मूलदास भूरादास वैश्य के केस में कहा गया था कि उसमें हम उनको भी इंक्लूड मानेंगे जो कि लोग बिलोंग करते हैं सिख, जैन, बुद्धिस्ट रिलीजन से। और इसी कंटेक्स्ट में हमारा यहाँ पर दे रखा है एक्सप्लेनेशन सेकंड, जिसमें ये कहा गया है कि हिंदूज टर्मिनोलॉजी जो यहाँ पर यूज हुई है उसको समझा जाएगा कि उसमें ना सिख, जैन, बुद्धिस्ट इन धर्मों को जो लोग प्रोफेस करते हैं वो भी इंक्लूडेड हैं। और यहाँ पर सिख धर्म वाले लोगों के कंटेक्स्ट में हम ये मानेंगे जो कृपाण वगैरह धारण किए हुए होते हैं, पहने हुए होते हैं, कि वो सिख रिलीजन को प्रोफेस करते हैं। तो अब इस कंटेक्स्ट में कुछ चीज़ें आप ध्यान रख सकते हैं कि जैसे कि अगर किसी स्कूल वगैरह में क्या किया जाता है, किसी धर्म वगैरह के बारे में पढ़ाया जाता है, किसी धर्म की ना स्टडी की जाती है, तो ये चीज़ हमारे Indian Constitution के सेक्युलर फिलोसफी के अगेंस्ट नहीं मानी जाएगी। ये कहा गया था Aruna Roy versus Union of India के केस में। इसके अलावा जो प्रैक्टिस आपके रिलीजन की इसेंशियल प्रैक्टिस नहीं है उसको भी Article 25 के तहत प्रोटेक्शन नहीं मिलेगा। और इस कंटेक्स्ट में आपका Mohammad Hanif Qureshi versus state of Bihar का केस आता है। ये इंपॉर्टेंट केस है, ये पूछा जाता है कि किससे रिलेटेड है, तो ये 25 आर्टिकल से रिलेटेड है। इस केस में कहा जाता है कि सारी की सारी जो भी रिलीजियस प्रैक्टिसेस होती हैं, ज़रूरी नहीं होता है कि वो किसी पर्टिकुलर रिलीजन की ऑब्लिगेटरी या फिर इसेंशियल प्रैक्टिस हो। तो इसलिए जो भी ऐसी प्रैक्टिसेस हैं जो कि इसेंशियल नहीं है उनको Article 25 के तहत प्रोटेक्शन नहीं मिला हुआ है। यानी कि अगर ड्यूरिंग दी बकराईद जो काउज वगैरह होती हैं उनका स्लॉटर प्रोहिबिट किया जाता है, तो ये चीज़ ना Article 25 के क्लोज टू में वैलिड रिस्ट्रिक्शन होगी। और इसके अलावा Shayara Bano versus Union of India के केस में ट्रिपल तलाक की जो प्रैक्टिस थी उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल एंड इलीगल डिक्लेयर किया गया और उसको पनिश करने के लिए बाद में आपका एक्ट आता है Muslim women protection of rights on marriage act 2019, जो कि एनफोर्समेंट में आता है 19 सितंबर 2019 से। इसके अलावा धर्म के नाम पर नॉइस पोल्यूशन नहीं किया जा सकता है। तो ये जो चीज़ें हैं इनसे ना बाकी जो लोग होते हैं उनको इनकन्वीनियंस होती है।
इसीलिए पहली चीज़ रिलीजन के नाम पर नॉइज पोल्यूशन नहीं किया जा सकता है, ये कहा गया था Church of God versus K K R Majestic Colony Welfare Association के केस में। और इसके बाद आपका in re noise pollution case आता है, जिसमें ये कहा जाता है कि फायर क्रैकर्स, लाउड स्पीकर्स वगैरह जो हैं रात के 10 बजे से सुबह के 6 बजे तक अलाउड नहीं है। और यहाँ पर कुछ अदर इंपॉर्टेंट केसेस हैं राइट टू रिलीजन से रिलेटेड जो कि आपने ध्यान रखना है। पहला है SP Mittal versus Union of India 1983 का, दूसरा है A S Narayan versus State of Andhra Pradesh का। इस केस में बेसिकली ये बताया गया था कि यहाँ पर जो आर्टिकल्स हम पढ़ रहे हैं राइट टू रिलीजन से रिलेटेड, इसमें रिलीजन वर्ड का क्यों यूज किया गया, इसमें धर्मा वर्ड क्यों नहीं यूज किया गया है। और ये बताया गया था कि रिलीजन एंड धर्मा इन दोनों में ना क्या डिफरेंस होता है। इसके अलावा John Vallamottam versus Union of India 2003 के केस में ये कहा गया था कि इंडियन सक्सेशन एक्ट का जो सेक्शन 118 है ये वायलेट करता है Article 25 एंड Article 26 को। तो ये केसेस आपने ध्यान रखने हैं कि ये राइट टू रिलीजन से रिलेटेड केसेस हैं, प्री में पूछे जाते हैं। Article 26 चार तरह के Freedom देता है सभी रिलीजियस डिनोमिनेशन को ताकि वो अपने रिलीजियस अफेयर को फ्रीली मैनेज कर सके। बट ये जो चार तरह के राइट दिए गए हैं सभी तरह की रिलीजियस डिनोमिनेशन को, वो public order, morality and health इन चीज़ों के अधीन रहते हुए ही इस्तेमाल किए जा सकते हैं। तो यहाँ पर इन चारों राइट की अगर हम बात करें तो पहला राइट मिलता है कि जो रिलीजियस डिनोमिनेशन है वो क्या कर सकते हैं, रिलीजियस एंड चैरिटेबल पर्पसेस के लिए इंस्टीट्यूशन वगैरह इस्टेब्लिश कर सकते हैं, उसको मेंटेन कर सकते हैं और ये अपने अफेयर्स को रिलीजन के संबंध में मैनेज कर सकते हैं। ये ऑन कर सकते हैं, एक्वायर कर सकते हैं मूवेबल एंड इमूवेबल प्रॉपर्टी और उस प्रॉपर्टी को अकॉर्डिंग टू लॉ एडमिनिस्टर कर सकते हैं। तो बेसिकली Article 26 में जो राइट मिल रहा है ना, ये ये किसी पर्टिकुलर पर्सन को नहीं मिल रहा है, बल्कि मिल रहे हैं रिलीजियस डिनोमिनेशन को, जो कि कलेक्शन होती है उन इंडिविजुअल्स का जिनका कॉमन फेथ होता है, जो कि एक कॉमन ऑर्गेनाइजेशन होती है जिसका एक डिस्टिंक्टिव नेम होता है। और ये कहा गया था SP Mittal versus Union of India के केस में। और यहाँ पर रिलीजियस डिनोमिनेशन का एक अच्छा एग्जाम्पल हो सकता है आर्य समाज। Article 27 के तहत ये कहा गया है कि किसी भी पर्सन को कंपेल नहीं किया जा सकता है कि वो टैक्स पे करे, इसलिए ताकि किसी पर्टिकुलर रिलीजियस डिनोमिनेशन या फिर किसी रिलीजन के मेंटेनेंस या प्रमोशन के लिए उस टैक्स को जो कि उसने पे किया है इस्तेमाल किया जा सके। तो कहने का मतलब सीधा सीधा यही है कि आपसे ना जो स्टेट टैक्स लेती है उस टैक्स का इस्तेमाल कहाँ नहीं होगा, किसी पर्टिकुलर रिलीजन के प्रमोशन में नहीं होगा, क्योंकि इस चीज के लिए टैक्स ना पे करने का राइट मिलता है आपको Article 27 में। Article 28 में पहली चीज ये की गई है कि जो भी Wholly by the state fund educational institution maintain किए जाते हैं, वहां पर रिलीजियस इंस्ट्रक्शंस नहीं दिए जाएंगे, बट रिलीजियस इंस्ट्रक्शंस दिए जा सकते हैं ऐसे educational institution में जो कि बाय द स्टेट भले ही एडमिनिस्टर होते हैं बट उनको इस्टेब्लिश किया गया है किसी इंडोवमेंट या ट्रस्ट के तहत, ताकि उन इंस्टीट्यूशन में रिलीजियस इंस्ट्रक्शंस वगैरह दिए जा सके, जैसे कि मदरसा वगैरह हो गया। वहीं तीसरी चीज ये कही गई है, अगर कोई भी पर्सन क्या करता है, किसी स्टेट रिकॉग्नाइज या स्टेट फंडेड educational institution में जाता है, तो वहां पर ना उस व्यक्ति के लिए ज़रूरी नहीं है कि उस educational institution में जो भी रिलीजियस इंस्ट्रक्शन वगैरह दिए जा रहे हैं वो उनमें पार्टिसिपेट करे, या फिर अगर कोई पूजा वगैरह की जा रही है वहां पर उसको वो अटेंड करे। लेकिन अगर वो व्यक्ति मान लो माइनर है तो तब उसके गार्जियन की कंसेंट के बिना उस माइनर को इन चीज़ों के लिए कंपेल नहीं किया जा सकता है। तो यहाँ पर ये तो हो गए आपके right to freedom of religion से रिलेटेड आर्टिकल्स। आपको अगर कहीं पर भी कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में, टेलीग्राम पर, इंस्टाग्राम पर कहीं पर भी पूछ सकते हैं। सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ की अगर आपको पीडीएफ परचेस करनी है तो उसको परचेस करने के लिए आप मुझे टेलीग्राम आईडी पर मैसेज कर सकते हैं। मेरा टेलीग्राम आईडी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, या फिर मुझे मेरे ईमेल एड्रेस पर मेल कर सकते हैं जो कि मैंने डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया है और आपको स्क्रीन पर भी दिख ही रहा होगा। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। जाते जाते वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना।